आज के इस वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं गूरी के famous destination पे चंदरभागा, कोनार्क, धौलगिरी, लिंगराजमंदे और नंदनकाना हमारे ये कार है, हम लोग ये कार में अभी जाने वाल है, अज थोड़ा गला बैठा हुआ है, तो प्लीज थोड़ा एज़ेस्ट कर लेना, बढ़ हाँ वीडियो बहुत मजाएगा, तो वीडियो के एंड तक देखे, और अगर आप मेरे चैनल पे नए तो चैनल में हम लोग आगे आ चुके हैं और हम लोग खड़े हैं चंदरभागा बीज में यहां पर संसेट और संप्राइस के लिए बीज बहुत ही समय है, चलो देखते हैं अभी क्या है कैसा है, और भाई आप जो अभी हम लोग के सामने देख रहे हैं, यह हम लोग बोलते हैं दही मैं ठीक स्यायन हूं चंदरभागा बीच के यहां पर सिर्व आप बैट सकते हो और यहां पर आस एस तो कव सब्सक्राइब यहां पर जब अपर साथ-साथ यहां पर जब सिजन होता है तो यहां यहां पर बहुत सारे आते हैं तो दिखने में यहां पर बहुत मज़ाता है। व जो बाइक फिछे दी रहे हों इसको हम लोंग बोलते हैं बूल बाइक और उसका जो रूपया पर पर संधे अभी ज़सा मेरे को यहां पर पताया गया है और फिलाल जा रहे हैं है अभी कोनार्क कि और और कोनार्क यहां से तकरीबन चार किलोमेटर दूर है तो चलते हैं अभी कोनार्क मंदिर की और अब है अब है अब है अब है अब है अब हम लोग फिलाल ले चुके हैं यहां ते टिकट यह कुछ इस टाइप के टोकन है नहीं हम लोग के मोनार खेंट रहा है यह जो टेमपल है यह रद के सेपक है और इसमें 24 वील्स है साथ घोड़े हैं और 24 वील्स इंडिकेट करता है 24 हार्स को अगर आपको कलिंग कल्चर का जितना भी आर्किटेक्चर अगर आपको देखना है तो आप यह मंदीर जरूर आईएगा इन सबी को देखके आपका अंदाजा हो गया होगा कि कितना मंदीर तूट चुका है बाकि वर्क इन प्रोग्रेस है पर धिरेज़े इसको मेरी खालत बनने में भी कम से कम टाइम तो लगे गई कुनार्क मंदीर में देखने और जानने क्लिए बहुत से चीज़े इसलिए मैंने इसको पर एक सेपरेट वीडियो बनाया है तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा तो उस वीडियो को जरूर देखिए तो दोस्तों अभी हम लोग फिलाल आ चुके है कुनार्क मंदीर से और कुनार्क मंदीर निगल कर अभी ठाय दो भूबनेश्वर के और मोस in चmostर तो चलते में वहां पर देखे यहां पर में यहां पर क्या सीन है और भाई यह जो धौल के लिए टेंपल है यह एक बुद्धा टेंपल है और अभी हम लोग जा रहे हैं उपर की और यहां से जो व्यू है काफी सुपब है मैं आपके यहां का एक व्यू दिखाता हूं इस मंदिर में घुमने के लिए इतना ही था और ज्यादा कुछ स्पेशल है नहीं घुमने के लिए चार्ट बॉद्धिय की मूर्ति हैं जो अलग-अलग मुद्राओं में हैं तो आई अगा यार और अभी यहां से हम लोग लिखाल कर पहुंच चुके हैं लिंगराश टेंपल लिंगराश टेंपल जो ही है भुवनिश्वर में और यह जो है एक लौता मंदीर है जहां पर एक सो पांच सीविल है फिलाल तो मंदीर के अंदर केमरा है लाउड नहीं है बट मंदीर जो है वो बहुत ही खुब सूरत है और पिछले मुझे यहां पर आये हुए लाग 3-4 साल हो गए और 3-4 सालों में मंदीर का पुरा नक्सा चेंज हो गया है मैं आपको मंदीर दिखा अंदर तो कैमरा लेकर नहीं जा सकता बाद हाँ मंदीर बहुत ही खुब सूरत है मुझे खुब सूर्ण से अंदर अधिक है और काफी डिसपाइट्मेंट हो रही है यार क्योंकि कि इतनी दूर से हम लोग आए हैं और नहीं जगनाज जी के दर्सन में नहीं लिंगराश टेंपर महादेव जी के दर्सन में मतलब जैसे एक बच्चा है उसको कोई खीड़ावना नहीं मिलता ता जिस तरह उसको फील होता है से मुझ टाइप के थोड़ा फीलिंग है और ब और भी अच्छे से जानने और देखने के लिए मैंने नंदन कानान के उपर एक पटिकुलरली व्लॉग बनाए हैं जो कि आपको आई बटन पर मिल जाएगा तो मैं उमीद करता हूं कि आप वो वीडियो जरूर देखेंगे और उस वीडियो को भी अपना प्यार देंगे हम बेुआ हो कि आपको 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 कि उुआ हैँआ थेखेंगे बाप more तो अमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक किजे चैनल को कर जीजे सस्क्राइब और मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई पता ही हो लो ना ऐसा बोलो ना बोलो ना अमर उड़े गए लोगूं तुमको नहीं छोड़ेंगे बाबा काहे चैनल